दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का DR Education के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ चंडीगढ़ यानी NAGAR NIGAM CHANDIGARH के अंदर अलग-अलग प्रकार की वैकेंसी जारी की गई थी मार्च में। एक ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जारी की गई थी 26 मार्च को, 26 मार्च 2021 को। उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो भरे भी जा चुके थे, लास्ट डेट भी चली गई थी, लेकिन अभी उनको दोबारा से रीशेड्यूल कर दिया है, यानी दोबारा से आप एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन अभी बच्चों का डाउट, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डाउट है वो क्या है कि सर हमने अगर फॉर्म पहले से भर दिया है तो हमें दोबारा से भरने की ज़रूरत है। ये डाउट आपका इस वीडियो में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। उसके बाद ये दोबारा से रीशेड्यूल क्यों की गई हैं, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है इन वैकेंसीज का दोबारा से रीशेड्यूल करने का। उसके बाद ये जो वैकेंसीज हैं ये टेम्प्रेरी बेसिस पे हैं या परमानेंट हैं, वो भी मैं आपको यहाँ पे डिटेल से बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, सबसे पहले तो आप ये देख लेना, यहाँ पे ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ चंडीगढ़ की ऑफिशियल वेबसाइट खुली हुई है, जहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है और आपने किया भी था। इसमें जो लास्ट डेट थी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की वो आप यहाँ पे देख सकते हैं 3 मई 2021 थी और स्टार्ट हो गए थे 8 अप्रैल 2021 से। जो फी है उसकी सबमिशन की लास्ट डेट थी मई 5 2021, ठीक है। यहाँ पे अलग-अलग वैकेंसी जो जारी की गई थी, जिसमें station fire officer, fireman, driver, ऐसे जिसमें, अ, data entry operator, steno, typist, ठीक है, जिसमें क्लरिकल की बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की वैकेंसीज है वो जारी की गई थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो सबसे पहले मामला शुरू क्या हुआ और अभी जो मामला है वो क्या चल रहा है, वैकेंसीज हैं वो रीशेड्यूल क्यों की गई हैं और ये टेम्प्रेरी बेसिस पे हैं या परमानेंट बेसिस पे हैं। अगर आपको एप्लीकेशन आपने ऑलरेडी फिल कर दिया है तो दोबारा से भरना है या नहीं भरना है, वो अभी आपका डाउट मैं क्लियर करता हूँ, डिटेल से मैं आपको बताता हूँ। तो शुरू से मैं अभी देखो, सबसे पहले जो एडवर्टाइजमेंट जारी हुई थी, विज्ञापन संख्या आप देख सकते हैं 1857, और ये जारी की गई थी 26/3/2021 को, यानी 26 मार्च 2021 को एक ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जारी की गई थी NAGAR NIGAM CHANDIGARH के द्वारा, ठीक है। इसमें बताया भी गया है कि हम विभिन्न प्रकार के यानी विभिन्न पदों की भर्ती है वो शुरू करने जा रहे हैं, और यहाँ पे इन्होंने डेट भी मेंशन की थी कि 8/4/2021 यानी 8 अप्रैल से हम ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने शुरू कर देंगे ऑफिशियल वेबसाइट इस पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है। लास्ट डेट इसकी रहेगी 3 मई 2021 और जो, अ, शुल्क है उसको जमा करवाने की जो आपकी लास्ट डेट यानी अंतिम तिथि रहेगी वो रहेगी 5 मई 2021। ये ऑफिशियली उन्होंने बताया था, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अभी जो मामला है वो क्या चला हुआ है और जो ऑफिशियल जो नोटिस है उसमें क्या दिया गया है। देखो यहाँ पे ये ऑफिशियल नोटिस है, आप देख सकते हैं, ठीक है। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ चंडीगढ़ का ऑफिशियल जो नोटिस है जो वेबसाइट ने खुद जारी किया है, इसमें भी वही सेम बताया गया है जो उस एडवर्टाइजमेंट में, जो न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट जारी की गई थी वही सेम ये ऑफिशियल नोटिस है वो जारी किया था। सेम प्रोसेस यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो जॉब है ये परमानेंट है या टेम्परेरी है और अभी जो मामला चला हुआ है वो क्या है, ठीक है। आपको दोबारा से फॉर्म भरना है या नहीं भरना है। देखो यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो एक चीज़ यहाँ पे पढ़िएगा लाइन, Online applications are invited from eligible candidates for filling up the following post on temporary basis likely to be regularised in the municipal corporation Chandigarh as per detail. यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जो अभी ये पोस्ट हैं ये टेम्परेरी बेसिस पे हैं, लेकिन लाइकली टू बी रेगुलराइज्ड यानी इसको परमानेंट कर दिया जाएगा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा। यही चीज़ इसमें दी गई है, आप देख सकते हैं जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जो न्यूज़पेपर के अंदर जारी की गई थी, यहाँ पे आप देख सकते हैं निम्न दिए गए विवरण अनुसार NAGAR NIGAM CHANDIGARH में अस्थायी आधार पर, देखिए हिंदी में पढ़ लीजिएगा, अस्थायी आधार पर निम्न पदों जिनके नियमित होने की संभावना है, यानी नियमित का मतलब रेगुलर होने की आपकी संभावना है, को भरने हेतु योग्य उम्मीदवारों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ये यहाँ पे साफ-साफ लिया लिखा गया है कि ये अस्थायी आधार पे यानी टेम्परेरी बेसिस पे है, लेकिन इसको रेगुलर यानी परमानेंट कर दिया जाएगा जो कि NAGAR NIGAM CHANDIGARH के द्वारा, ठीक है। लेकिन अभी एक डाउट आपका और रह गया कि अगर हमने पहले फॉर्म भर दिया था तो अभी भर सकते हैं या नहीं भर सकते, और जिन्होंने नहीं भरा है तो वो कब तक भर पाएंगे, ठीक है, वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ जो अभी एडवर्टाइजमेंट जारी हुई है। देखो ये अभी दोबारा से एडवर्टाइजमेंट जारी हुई है, इसका मुख्य उद्देश्य क्यों है, क्यों जारी हुई है ये वैकेंसीज, ठीक है। देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कुछ, यहाँ पे आप केवल पोस्ट के नाम ध्यान रखिएगा, स्टेशन फायर ऑफिसर, फायरमैन और यहाँ पे ड्राइवर, ये तीन पोस्ट के नाम आप ध्यान रखना, ठीक है। ये तीन पोस्ट के नाम जो हैं यहाँ पे आप एक बार इस नोटिस में देखिएगा, इस एडवर्टाइजमेंट में यहाँ पे स्टेशन फायर ऑपरेटर की जो है कुल वैकेंसीज कितनी थी, वन। उसके बाद फायरमैन की वैकेंसीज थी इक्यासी और ड्राइवर की कितनी थी, मात्र चार, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब इसमें करेक्शन किया गया है, यानी वैकेंसीज को डायरेक्टली बढ़ाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेशन फायर ऑफिसर की कितनी वैकेंसीज दिखाई थी मैंने आपको, एक, तो यहाँ पे हो गई तीन। फायरमैन की इक्यासी थी, यहाँ पे हो गई दो सौ बीस यानी दो सौ बीस। और वहां पे ग्रुप सी की मैंने चार दिखाई थी ड्राइवर की, तो यहाँ पे हो गई वो छप्पन। यानी कहने का मतलब ये है दोबारा से आवेदन इसलिए मांगे गए हैं कि जो वैकेंसीज हैं, तीन अलग-अलग जो पोस्ट हैं यानी जो पद हैं, उनकी वैकेंसीज को बढ़ाया गया है, ठीक है ना, इसलिए दोबारा से एप्लीकेशन को फिल करने के लिए आपको बोला गया है, दोबारा से इनको रीशेड्यूल किया गया है। वहीं आप देख सकते हैं विज्ञा-, विज्ञापन नंबर अठारह सौ सत्तावन है, इसमें बताया भी गया है कि छब्बीस तीन दो हज़ार इक्कीस को हमने जो एडवर्टाइजमेंट जारी किया था विज्ञापन संख्या अठारह सौ सत्तावन, उसमें हमने जो आवेदन मांगे थे, ठीक है, उसमें जो हमने ये पोस्ट हैं वो बढ़ा दी हैं, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं। और अभी जो रीशेड्यूल किया गया है तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को कब से कब तक फिल कर पाएंगे वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है। बारह सात दो हज़ार इक्कीस यानी बारह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को ये एप्लीकेशन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और तीन आठ दो हज़ार इक्कीस ये फीस जमा करने की लास्ट डेट रहेगी और एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट रहेगी तीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे एक डाउट जो बच्चों का है कि सर हम, हमने अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को पहले से फिल कर दिया तो हम दोबारा से फिल करें क्या, तो वो भी डाउट आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। देखो यहाँ पे एक चीज़ दी गई है, यहाँ पे अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट लिखा गया कि आवेदक जिन्होंने कथित पद हेतु आवेदन पहले से किया है उन्हें दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म को पहले से फिल कर दिया है तो आपको दोबारा से भरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये मुख्य उद्देश्य है एप्लीकेशन फॉर्म को रीशेड्यूल करने का, ठीक है। तो अभी आशा करता हूँ आपके जो सारे डाउट हैं वो क्लियर हो गए होंगे और 12 तारीख से ऑनलाइन दोबारा से शुरू हो जाएंगे। तो जैसे ही शुरू होते हैं तो मैं आपको एक कंफर्मेशन वीडियो बना करके बता दूंगा, तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को ज़रूर भर देना अगर आपने नहीं भरा है तो, ठीक है। लेकिन आपने ऑलरेडी भर दिए हैं अलग अलग पोस्ट के लिए तो आपको दोबारा से भरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यही अपडेशन थी अभी के लिए, मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.